नमस्कार, खबरों का पंचनामा में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। हम आपके लिए लेकर आए हैं देश दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिनके विश्लेषण के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor Manish, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। पश्चिम बंगाल में चुनावी रणनीतिकार Prashant Kishore की BJP को चुनौती, कहा अगर डबल डिजिट पार कर गई भाजपा तो दे दूंगा इस्तीफा। चुनाव से पहले बीजेपी टीएमसी में घमासान, BJP के खिलाफ महागठबंधन बनाने की तैयारी में Mamta Banerjee. किसान नेताओं पर बड़ा खुलासा, शक के दायरे में किसान संगठन की विदेशी फंडिंग, खुद के अकाउंट में पैसा डालना चाहते हैं नेता। ram mandir nirman के चंदा इकट्ठा करने पर Shiv Sena BJP में घमासान, Shiv Sena ने सामना में BJP पर 2024 का चुनाव प्रचार करने के लगाए आरोप। नेपाल में राजनीतिक तूफान, इस्तीफे के दबाव के बीच पीएम ओली की सिफारिश पर संसद भंग, चुनाव की घोषणा। अब रुख करते हैं पहली बड़ी खबर की ओर। पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव से पहले सियासत गरमाई हुई है। टीएमसी में शुभेंदु अधिकारी समेत कई नेताओं के इस्तीफे से मची खलबली के बीच पीके अपनी छवि सुधारने में लग गए हैं। Prashant Kishore ने दावा किया है कि बंगाल में भाजपा दहाई के आंकड़े के लिए भी संघर्ष करती दिखेगी। इतना ही नहीं, उन्होंने ऐलान किया है कि अगर भाजपा दहाई के आंकड़े पार करती है तो वो चुनावी रणनीति बनाना छोड़ देंगे। डॉक्टर मनीष, जिस तरह से टीएमसी में हमने देखा कि Prashant Kishore की आने से टीएमसी के लोग खुश नहीं थे, अब उसके बाद सुर्खियां बटोरने के लिए फिर एक बार Prashant Kishore ने यहाँ पर BJP को चुनौती दे दी है।
देखिए, Prashant Kishore ने कोई सुर्खियां बटोरने के लिए ये ट्वीट नहीं किया है, दरअसल उन्हें डांट पड़ी। Mamta Banerjee को अब ये यकीन होने लग गया है कि सारी समस्या का जड़ ये Prashant Kishore है। ये पार्टी के अंदर अविश्वास पैदा कर रहा है, नेताओं को परेशान कर रहा है। इनके सारे लोग, जो लोग पिछले कई दशकों से Mamta Banerjee के साथ उनके संघर्ष के साथी थे, वो एक-एक करके पार्टी छोड़ रहे हैं और इसलिए अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए Mamta Banerjee को फिर से, ये तो मार्केटिंग का आदमी है, ये तो बाकायदा जो कह सकते हैं कि झूठ बोलकर अपने क्लाइंट को बरगलाने की यही इसकी पूरी टेक्निक है। तो ये इस तरह के बयान देकर Mamta Banerjee को फिर से वो बहकाने की कोशिश कर रहा है, टीएमसी को भरमाने की कोशिश कर रहा है कि हमारी जो रणनीति है वो बिल्कुल अच्छी है और भारतीय जनता पार्टी अगर डबल डिजिट क्रॉस कर जाती है, डबल डिजिट क्रॉस कर जाने का मतलब कि निन्यानवे सीट से ज्यादा अगर वो लेकर के आ जाती है तो हम इस स्पेस को छोड़ देंगे। देखिए, फ्रॉड तो फ्रॉड ही होता है। ये कह रहा है कि इस स्पेस को छोड़ देंगे, ट्वीट कर रहा है, तो ये सब आप क्लियर कट बताओ कि ट्विटर छोड़ोगे या फिर ये अपना ये आईपैक का धंधा, ये जो पॉलिटिकल पार्टीज को जो चूना लगाने का जो धंधा ये एजेंसी करती है, क्या आप उस धंधे को ही छोड़ दोगे? इस पे क्लैरिटी नहीं है। कोई पत्रकार Prashant Kishore से बात करे तो उसने जो लिखा है कि I will leave this space, तो वो स्पेस क्या है? पॉलिटिकल पॉलिटिक्स से ही आप अलविदा ले लेंगे या फिर सिर्फ ट्विटर से आप अपने अकाउंट को जो है डिलीट करेंगे? ये दरअसल तृणमूल कांग्रेस को सोचना है कि एक ऐसे आउटसाइडर, एक ऐसे एजेंट, एक ऐसे मार्केटिंग के शख्स को आपने अपने तमाम leaders, organisation, local leaders, MP, MLAs और मिनिस्टर के माथे के ऊपर बिठा दिया है, जिसका बंगाल से कोई रिश्ता नाता नहीं है।
जी, रुक करते हैं अगली खबर की ओर। पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव से पहले तृणमूल कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बीच जंग छिड़ गई है। अमित शाह और पीएम मोदी को बाहरी करार देने वाली सीएम Mamta Banerjee अब खुद बाहरी नेताओं को अपने मंच पर बुलाने की कोशिश में लगी हुई हैं। Mamta Banerjee ने अगले महीने कोलकाता में रैली करने की तैयारी कर ली है, जिसके लिए उन्होंने एनसीपी प्रमुख शरद पवार, दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल, डीएमके प्रमुख एम के स्टालिन से बात की है। डॉक्टर मनीष, अब Mamta Banerjee BJP के खिलाफ एंटी बीजेपी रैली निकालने की तैयारी कर रही हैं। क्या अब ये माना जा सकता है कि Mamta Banerjee अपने दम पर बंगाल में चुनाव नहीं जीत पाएंगी, इस तर, इसीलिए वो इस तरह की रैलियों का आयोजन कर रही हैं?
देखिए, दो दिन में जो लगातार हम लोग Capital TV में बता रहे हैं कि जिस तरीके से हनुमान जी लंका जाकर के रावण की लंका को तहस नहस कर दिया था, अमित शाह ने दो दिनों के अंदर ही तृणमूल कांग्रेस की सारी हेकड़ी, सारा प्लान, सारी योजना के ऊपर जो है उसको कह सकते हैं आग लगा दी। और इसलिए Mamta Banerjee इतनी डर गई है कि वो अपने सारे जो जो प्लान्स है उसमें वो बदलाव ला रही है। अब देखिए बवाल मचा किस चीज के लिए। एक तो कई सारे लोग मिदनापुर से वो चले गए बीजेपी के अंदर, फिर उन्होंने बोलपुर के अंदर वो रैली की। अब खबर ये आ रही है कि Mamta Banerjee उसी जगह पे, उसी रास्ते पे वो रोड शो करने वाली है जिस पे अमित शाह ने किया था। अब सवाल ये उठता है कि आप दिखाना क्या चाहते हैं? आप इस तरह की, ये तो रिएक्शनरी पॉलिटिक्स है कि आपने जो किया आप वही काम उधर करेंगे। तो ये अपने आप में बताता है कि Mamta Banerjee का कॉन्फिडेंस जो है वो शेक कर गया है। और ये शेक करने की वजह ये भी है कि कल हमने खबरों की खबर में Mamta Banerjee के ट्वीट के बारे में जिक्र किया था, जिसमें वो धन्यवाद देती पाई गई कांग्रेस पार्टी के चीफ मिनिस्टर्स को। और आज खबर ये आ रही कि शरद पवार ने फोन किया, शरद पवार ने ये बताया Mamta Banerjee को कि आप अकेले चुनाव नहीं लड़ सकती, अकेले BJP को नहीं हरा सकती, आपको प्रॉपर एक गठबंधन बनाना पड़ेगा। कहने का मतलब क्या है कि ये जो शरद पवार हैं, ये कांग्रेस पार्टी की तरफ से, लेफ्ट की तरफ से ये निगोशिएशन कर रहे हैं, Mamta Banerjee के ऊपर एक दबाव देने की कोशिश कर रहे हैं, उनको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर आपको चुनाव लड़ना है, जीतना है, बंगाल में फिर से सरकार बनानी है, तो आपको कांग्रेस पार्टी और वामपंथी, वाम मोर्चा, ये सब एक साथ मिलके वहां कोई एक महागठबंधन बनाने की जरूरत पड़ेगी।
जी, अब लिए चलते हैं आपको दिल्ली की ओर, जहां किसान आंदोलन को 25 दिन के करीब बीत चुके हैं, लेकिन किसान संगठनों ने अड़ियल रवैया अपना रखा है। आंदोलन को खालिस्तानी, इस्लामी कट्टरपंथी और अतिवादी वामपंथी ताकतों द्वारा हाईजैक किए जाने की बात पहले ही सामने आ चुकी है। लालच देकर महिलाओं को सड़क पर लाने की भी खबरें सामने आई। अब भारतीय किसान यूनियन की विदेशी फंडिंग शक के घेरे में है। आशंका जताई जा रही है कि किसान नेता ये पैसा खुद के अकाउंट में डालने की फिराक में है। डॉक्टर मनीष, अब हम देख रहे हैं कई किसान अब आ, सरकार के इन कानूनों के समर्थन में आ रहे हैं और अब ये बात सामने आई है कि जो विदेशी फंडिंग हो रही है वो किसान नेता अपने अकाउंट में डालने की फिराक में है।
देखिए, कई सारी कार्रवाइयां हो रही है सरकार की तरफ से। मोदी सरकार ने उन बिचौलियों को, वो जो अड़तिए हैं, उनके ऊपर इनकम टैक्स का भी छापा पड़ने लगा है। ये पूछा जा रहा है कि भाई आप इतने पैसे कमाते हो, ये टैक्स कितने देते हो, आप उसका डिक्लेरेशन क्यों नहीं करते हो। तो एक तो वो मुसीबत है। दूसरी प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये तमाम, मैं सुन रहा था कुछ बाइट्स कि हम तो पैसे लेकर के आ रहे हैं, वो मान रहे हैं कि जो किसान संगठन है उनमें विदेश से पैसे आ रहे हैं, वो बाकायदा मान रहे हैं, लेकिन उसके लिए वो रैशनलाइज किस तरह से कर रहे हैं, वो क्या बता रहे हैं किसान संगठन कि वो बाहर से इसलिए पैसा आ रहा है कि हिंदुस्तान के कई सारे लोग विदेश में रहते हैं और उनकी जो हमारे जो जज्बात हैं, हमारे जो इमोशंस हैं, हमारे जो कंसर्न हैं किसानों को लेकर के, जो हमारे कलेजे में वेदना उठती है, वैसे ही पुकार चीख जो है भारतीय जो विदेश में रहते हैं, कनाडा, लंदन, उनके यहाँ भी जो है वो उस दर्द को महसूस कर रहे हैं, तो वो पैसे भेज रहे हैं, इसमें क्या बुराई है। खैर, ये भाषण तो अच्छा है, लेकिन कानून तो अपनी जगह पे है। अगर विदेश से पैसा आ रहा है, उसका पाई पाई का हिसाब होना चाहिए, किस कानून के तहत आ रहा है, किस काम के लिए आ रहा है, उसके नियम कानून है। और मोदी सरकार ही नहीं, ये कांग्रेस सरकार के समय चिदम्बरम साहब जिस समय गृह मंत्री थे, उस समय से ही ये जो विदेश से एनजीओज के पास, ये सारे एनजीओ वाले आ गए ना इस किसान आंदोलन में, अचानक से ये किसान बन गए हैं। और ये जो विदेशी चंदा, विदेशी पैसा कमाने का ये सोर्स तो पता करना पड़ेगा।
कि ये जो विदेश से पैसा आ रहा है ये पाकिस्तान भेज रहा है, आईएसआई भेज रहा है, चाइना की तरफ से आ रहा है। इन सब चीजों की जानकारी तो उन्हें देनी पड़ेगी। ये इमोशनल डायलॉग देने से तो काम चलेगा नहीं, देश में कानून है। और चूंकि आप दिल्ली को घेरने के लिए आए हैं तो आपसे ये उम्मीद की जानी चाहिए कि आप इस तरह की कोई भी इलीगल एक्टिविटी में आप शामिल नहीं होंगे जिसके जरिए आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई हो सकती है। तो मुझे लगता है कि सरकार का रुख अब धीरे-धीरे हार्ड होता चला जा रहा है। ये आड़तियों के ऊपर, ये जो बिचौलियों के ऊपर एक तो इनकम टैक्स का रेट भी हो रहा है, और ये तमाम संगठन जो अपने आप को किसान बता रहे हैं, इनके पैसे कहां से आ रहे हैं, विदेश से पैसा कौन भेज रहा है, इसकी भी तहकीकात जरूरी है। और जब इसका खुलासा होगा तो यकीन मानिए कई सारे ये किसान संगठन बिल्कुल दुनिया के सामने एक्सपोज हो जाएंगे।
नजर डालते हैं अगली खबर पर। अयोध्या में भव्य Ram Mandir बनाने के लिए चंदा वसूलने को लेकर विवाद खड़ा हो गया है। Shiv Sena ने अपने मुखपत्र सामना में चंदा वसूलने को लेकर कई सवाल उठाए हैं। Shiv Sena ने पूछा कि मंदिर निर्माण कार्य के लिए हर घर से चंदा इकट्ठा करने वाली टोली बनाई गई है। चार लाख स्वयंसेवक चंदे के लिए हर द्वार पर जाएंगे। ये स्वयंसेवक कौन है? उनकी नियुक्ति किसने की? साथ ही ये भी लिखा है कि अगर ये स्वयंसेवक चंदे के लिए राजनीतिक प्रचार के रूप में लोगों के घर जाते हैं तो ये मंदिर के लिए खून बहाने वालों की आत्मा का अपमान होगा। डॉक्टर मनीष, Ram Mandir निर्माण पर अब राजनीति शुरू हो गई है। आखिर क्यों Shiv Sena BJP पर ये आरोप लगा रही है?
देखिए, Shiv Sena है कौन जो पूछने वाली कि भाई चंदे कौन लेगा, किस लिए लेगा, स्वयंसेवक कौन होंगे, राजनीतिक होंगे, कल्चरल होंगे, धार्मिक होंगे। आपने तो एनसीपी और कांग्रेस के साथ हाथ मिलाकर आपने ये अधिकार ही खो दिया है कि हिंदुत्व के किसी मसले के ऊपर आप इस तरह के सवाल कर सके। आप उन लोगों के साथ खड़े हैं जिन्होंने भगवान श्री राम के अस्तित्व को ही काल्पनिक बताया था, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में कहा था कि भाई ये राम वगैरह एग्जिस्ट नहीं करते, ये तो काल्पनिक लोग हैं। आप उनके साथ हाथ मिलाकर सत्ता की मलाई चाटेंगे और इस तरह के सवाल करेंगे, आपके पास कोई मॉरल अधिकार नहीं है, कोई मॉरल अथॉरिटी नहीं है ये सब सवाल करने का। वो जमाना खत्म हो गया कि Shiv Sena इस तरह के हिंदुत्व के मसले के ऊपर अपनी जुबान भी खोल सकती है। आप कोरोना में मरने वाले लोगों के अंतिम संस्कार का जो है आप काम पीएफआई जैसे हार्डकोर इस्लामिक संगठन के हाथ आप दे देते हैं, तो आप Ram Mandir के ऊपर सवाल कैसे करेंगे? दरअसल प्लान जो संगठन है जो मनाया जा रहा है, इसमें ज्यादा से ज्यादा हिंदुओं की भूमिका हो, हिस्सेदारी हो, इसलिए 4 लाख स्वयंसेवक हिंदुस्तान के अलग-अलग कोने में जाकर के 10 रुपए, 5 रुपए, 1 रुपए लोगों से कलेक्शन करके इस मंदिर को बनाने की योजना है कि ताकि जब ये मंदिर बने तो सारा हिंदुस्तान, सारा हिंदू समाज ये कह सके कि इसमें हमारी भी भूमिका है, हमने भी अपना योगदान इसमें दिया है। लेकिन Shiv Sena जो इस तरह के सवाल उठा रही है, ये सवाल उठाने का उन्होंने मॉरल राइट खो दिया है। उनको जवाब देना चाहिए जो सोनिया गांधी ने कल पत्र लिख करके उद्धव ठाकरे से पूछा है कि ये जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम को लागू करने का आपने वादा किया था, उस वादे से आप क्यों मुकर रहे हैं। Shiv Sena को इस पे ध्यान देना चाहिए कि आगे आने वाले दिनों में वो महाराष्ट्र की सरकार में किस तरीके से मुसलमानों को पाँच परसेंट रिजर्वेशन देंगे, किस तरीके से वो कानून बनाएंगे एस सी एस टी के लिए जो सोनिया गांधी ने उनको चेतावनी दी है, तो उनका ध्यान उस पे जाना चाहिए। जब कांग्रेस पार्टी से जिल्लत मिल रही है, जब वहां से डांट पड़ रही है सोनिया गांधी की, तो अचानक से इनको Ram Mandir याद आ रहा है। तो ये बताता है कि किस तरीके से उद्धव ठाकरे और Shiv Sena ये ना घर के रहे हैं ना घाट के।
रुक करते हैं अगली खबर की ओर। पड़ोसी देश नेपाल सियासी संकट से गुजर रहा है। kp Sharma oli की अनुशंसा पर राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने संसद को भंग कर दिया। इसके साथ साथ चुनाव की घोषणा भी कर दी। अगले साल 30 अप्रैल से 10 मई को दो चरणों में नेपाल में चुनाव कराए जाएंगे। Nepal communist party के कुछ नेताओं ने kp Sharma oli के फैसले का विरोध भी किया। दो साल पहले संसद को भंग करने की सिफारिश के बाद नेपाल में एक बार फिर राजनीतिक संकट गहरा हो गया है। डॉक्टर मनीष, अब तक kp Sharma oli पर इस्तीफे का दबाव बनाया जा रहा था, आखिर आठ महीने में ऐसा क्या हुआ कि संसद को भंग कर दिया गया?
बहुत दुख के साथ ओली साहब ने आज अपनी दिल की बात कही और उन्होंने कहा कि उनके अपने ही लोगों ने उनको धोखा दे दिया। और इसको कह सकते हैं कि एक गाना है कि सब कुछ लुटा के होश में आए तो क्या हुआ, सब कुछ तबाह हो गया। तबाह क्यों हुआ? क्योंकि वहां पे जो सरकार बनी थी, अभी दो साल बाकी है, और जब ये सरकार बनी थी तो इस सरकार में जितनी भी अलग-अलग किस्म की कम्युनिस्ट पार्टियां थी, वो लोग एक साथ मिलकर एक गठबंधन बनाए थे और वामपंथियों की सरकार बनी थी। और इसके पीछे चाइना का पूरा हाथ था। चाइना ने पूरी रिसोर्सेज सब कुछ लगा करके इन कम्युनिस्टों को समझा बुझा करके, हालांकि दुनिया में कहीं भी कम्युनिस्ट हैं, चाहे हिंदुस्तान में हो, चाहे वो चाइना में हो या फिर टिम्बकटू में हो, वो सब चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के आदेशों के गुलाम हैं। और इसलिए जब उनको कहा गया कि आप लोग मिलकर सरकार बनाएंगे तो इन लोगों ने सरकार बना ली। अब इसके बाद क्या होता है कि आपने पीछे दो तीन सालों में देखा किस तरीके से ओली साहब चाइना के कहने पे हिंदुस्तान के साथ इन्होंने रिश्ते अपने खराब किए। वो बस ये जान रहे थे कि वो जब तक वो चाइना की बात सुनते रहेंगे तब तक वो प्रधानमंत्री बनते रहेंगे। उनके ऊपर कई आरोप भी लगे। वहां पे एक फीमेल एम्बेसडर जो चाइना की आई हुई है उनको लेकर के भी कई सारे सवाल हुए। ये भी सवाल हुआ कि भाई चाइना जो है उनकी ज़मीन को हड़प रहा है, फिर भी वहाँ की कम्युनिस्ट सरकार कुछ कर नहीं पा रही है। लेकिन पिछले जो आपने पूछा कि भाई अचानक से ऐसा क्या हो गया, अचानक से इनको मालूम चला कि ये जो अंदर जो चल रही थी खींचतान, उसमें चाइनीज जो सरकार वहां की जो कम्युनिस्ट पार्टी है वो दरअसल इनको रिप्लेस करके किसी और लोगों से बातचीत करके कि कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार तो रहे लेकिन ओली प्रधानमंत्री ना रहे, उनके रिप्लेसमेंट के लिए चाइना काम कर रहा था। और जब इस खबर का की पुष्टि ओली साहब ने की, जब ओली साहब को मालूम चला कि ये चाइना जिसकी वजह से हमने हिंदुस्तान के साथ अपने रिश्ते खराब कर लिए, हमने सब कुछ गंवा दिया और अब मेरे ही खिलाफ चीन साजिश रच रहा है, तो उन्होंने एक ऐसा फैसला लिया कि जिसको लेकर के पूरा एक जिसको कह सकते हैं कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी नेपाल के अंदर पैदा हो गई है। इस कहानी का सार बस यही है कि ओली साहब ने वही किया है कि अगर मैं प्रधानमंत्री नहीं हूं तो फिर कोई नहीं बनेगा, अब फिर से चुनाव होगा, नेपाल की जनता जो चाहेगी वो अगला प्रधानमंत्री बनेगा।
डॉक्टर मनीष, देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों पर हमारे साथ आपके विश्लेषण के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में बस इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।